नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज़ है उत्तराखंड जीके रिवीजन सीरीज़, जिसमें हम उत्तराखंड के एमसीक्यूज़ को कवर करते हैं और हर सीरीज़ के अंदर, हर वीडियो के अंदर हम उत्तराखंड से जुड़े हुए 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करते हैं। आज हमारा ये इस सीरीज़ का पचासवां पार्ट है और इसमें भी हम ना केवल 20 प्रश्नों को कवर करेंगे, उनसे जुड़े हुए जितने भी आपके एक्स्ट्रा फैक्ट होते हैं उनको हम यहाँ पे देखेंगे, जैसा हमने इस पूरी सीरीज़ में देखा है। आपके एग्जाम नज़दीक हैं, इसीलिए इस सीरीज़ को मैं कोशिश कर रहा हूँ रेगुलर करने की। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक प्रीवियस पार्ट्स को नहीं देखा, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, किस पुराण में बद्रिका आश्रम को गंगा तटस्थ कहा गया है? तो देखिए, बद्रिका आश्रम को गंगा तटस्थ ये कहा गया है ऑप्शन बी वामन पुराण में। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है आपका, बद्रीदत्त पांडे और उनका युग किसकी किताब है? तो देखिए, ये जो किताब है बद्रीदत्त पांडे और उनका युग, बद्रीदत्त पांडे से संबंधित है और इनसे लेके काफ़ी सारे प्रश्न आपके बनते हैं और जो इसके लेखक है उनको भी लेकर प्रश्न बनते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट किताब है बद्रीदत्त पांडे और उनका युग, ये लिखी है ऑप्शन बी शेखर पाठक ने। अगला प्रश्न है, दूधातोली श्रृंखला निम्न में से किस जिले में नहीं है? देखिए, दूधातोली श्रृंखला को उत्तराखंड का पामीर कहा जाता है। आपको प्रश्न बनेगा, किस को उत्तराखंड का पामीर कहते हैं? दूधातोली श्रृंखला को। ये आपके तीन जिलों में फैली हुई है, पौड़ी में है, चमोली में है, अल्मोड़ा में है। तो तीन जिलों में ये फैला हुआ है, नैनीताल में ये नहीं है। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। अगर हम बात करें दूधातोली श्रृंखला को लेकर और कौन-कौन से क्वेश्चन बनते हैं, तो देखिए दूधातोली श्रृंखला अभी हमने बात करी उत्तराखंड का पामीर कहते हैं। दूसरा महत्वपूर्ण पॉइंट, यहां से आपकी पांच महत्वपूर्ण नदियां निकलती हैं जिनके नाम आपको पता होने चाहिए। कौन-कौन सी नदियां हैं? एक है आपकी पश्चिमी रामगंगा, इसके अलावा आपकी आटागाड़ भी यहीं से निकलती है। आटागाड़ नदी कहाँ से आती है? पश्च-, आपके दूधातोली श्रृंखला से। दोनों नयार नदियां, पूर्वी नयार पश्चिमी नयार, दोनों की आपकी यहीं से आती हैं। इनके अलावा एक नदी है वुनो नदी, तो वो भी आपके यहीं से निकलती है। तो ये सारी नदियां आपको याद होनी चाहिए। कहां से आती हैं? दूधातोली श्रृंखला से। दूधातोली को लेकर एक और महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है। देखिए, आपने सुना होगा दूधातोली लोक विकास संस्थान, इसी के नाम पर है दूधातोली लोक विकास संस्थान। इसकी भी बात कर लेते हैं। इसकी स्थापना कब की गई? तो इसकी स्थापना 1982 में सच्चिदानंद भारती के द्वारा की गई। ठीक है, दूधातोली लोक विकास संस्थान 1982 में बनी, सच्चिदानंद भारती ने इसको बनाया। सच्चिदानंद भारती कौन थे, उनको लेकर एक और पॉइंट है। सच्चिदानंद भारती ने जो पौड़ी गढ़वाल में एक गांव है उफरेखाल गांव, वहां पर एक आंदोलन चलाया था जिसे हम कहते हैं पानी राखो आंदोलन। प्रश्न बनता है, पौड़ी में पानी राखो आंदोलन किसने चलाया? सच्चिदानंद भारती ने। कब चलाया? 1989 में चलाया।
नेक्स्ट है, उत्तराखंड का कबीर किसे कहा जाता है? तो देखिए उत्तराखंड का कबीर ये कहा जाता है ऑप्शन सी भजन सिंह को कहा जाता है उत्तराखंड का कबीर। अगर प्रश्न होता पहाड़ का प्रेमचंद किसको कहते हैं तो वो विद्यासागर नौटियाल को कहा जाता है, ठीक है। और बाणभट्ट से तुलना किसकी की जाती है उत्तराखंड में, किस साहित्यकार की तुलना जो बाणभट्ट था हर्षवर्धन का दरबारी उसके साथ की जाती है, तो वो है आपके शिवप्रसाद डबराल। तो ये कुछ उपनाम है महत्वपूर्ण व्यक्तियों के, ये आपको याद रखना है। अब बात करते हैं भजन सिंह को लेकर और कुछ इंपॉर्टेंट बातें। देखिए भजन सिंह की एक किताब है आर्यों का आदि निवास मध्य हिमालय, लगातार पूछी जाती है, किसकी किताब है? भजन सिंह की है। इसके अलावा इनकी और रचना है जैसे अमृत वर्षा, किसकी रचना है? भजन सिंह की। प्रेम बंधन, ये भी इन्हीं की रचना है। कन्या विक्रय भजन सिंह की रचना है। वीरवधु देवकी, ये भी भजन सिंह की रचना है। इनकी एक प्रसिद्ध रचना है, गढ़वाली रचना है, जिसका नाम है सिंहनाद, ठीक है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कुछ दिन पहले ही हमने इसको देखा भी था मॉक टेस्ट में कि सिंहनाद इसको क्या कहा जाता है, इसको गढ़वाली साहित्य का अनमोल हीरा कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन भी आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर हमने इतने सारे प्रश्नों को देखा, इनके उपनाम देखे और इनकी कुछ महत्वपूर्ण रचनाओं को देखा। चलिए अगला है, कुमाऊं में कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर गाए जाने वाले गीतों को क्या कहा जाता है? तो देखिए कुमाऊं में कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर कौन से गीत गाए जाते हैं, ये क्वेश्चन आपके जो है पेपर है, एग्जाम है, वहां पर आयोग के द्वारा पूछा जा चुका है। तो कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर गाया जाता है ठुलखेल गीत, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ठुलखेल गीत कुमाऊं में कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर गाया जाता है। बैर गीत की बात करें तो ये कुमाऊं का एक तर्क प्रधान गीत है। पट गीत की बात करें तो ये एक उपदेशात्मक गीत है, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कौन किस प्रकार का गीत है। अब बात करते हैं ठुलखेल को लेकर दो महत्वपूर्ण बातों की। जो ये ठुलखेल गीत है यह केवल पुरुषों के द्वारा गाया जाता है और दूसरा महत्वपूर्ण पॉइंट, जो इस गीत को गाता है उसके लिए क्या कहते हैं, तो उसके लिए हम बखणीय शब्द का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला है राम झरोखा आश्रम कहाँ स्थित है? देखिए राम झरोखा आश्रम ये आपके ऋषिकेश में स्थित है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य का प्रथम जैविक जिला कौन सा है? तो उत्तराखंड का पहला जैविक जिला आपने बताना है कौन सा है। सही आंसर है ऑप्शन सी रुद्रप्रयाग इसका सही आंसर है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है रुद्रप्रयाग उत्तराखंड का पहला जैविक जिला है, ये आपको पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, केम्प्टी जलप्रपात पर डाक टिकट किस वर्ष जारी किया गया था? देखिए डाक टिकट के ऊपर ऑलरेडी हम एक पूरी वीडियो बना चुके हैं, उत्तराखंड के जो प्रमुख डाक टिकट जारी होते हैं उन सभी के, तो आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं।
केम्प्टी जलप्रपात की अगर मैं बात करूं तो इसके ऊपर डाक टिकट कब जारी किया गया? सही आंसर है ऑप्शन बी 2003 में। देखिए 2003 में एक डाक टिकट केम्प्टी जलप्रपात पे जारी किया गया और एक डाक टिकट आपके जो बद्रीनाथ धाम है, बद्रीनाथ धाम पर भी 2003 में डाक टिकट जारी किया गया। तो ये दोनों आपको ध्यान रखना है, 2003 में केम्प्टी जलप्रपात और बद्रीनाथ धाम। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे अदर ऑप्शन की बात करें, 2002 में जो गुरुकुल कांगड़ी है उसके ऊपर एक डाक टिकट जारी किया गया। 2004 की अगर मैं बात करूं तो जो आपके नैन सिंह रावत हैं इनके ऊपर डाक टिकट जारी किया गया, ठीक है। और 2006 की बात करें तो रूपकुंड के ऊपर डाक टिकट जारी किया गया। तो रूपकुंड पे कब हुआ? 2006। ऐसे प्रश्न आपको बन सकते हैं। अगला है वृद्ध केदार मंदिर निम्न में से कहाँ स्थित है? देखिए वृद्ध केदार पूछा जा रहा है तो वृद्ध केदार जो है ये आपके अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। अब यहाँ पे आपके दो पॉइंट आपको याद रखने हैं। देखिए अगर वृद्ध केदार पूछेंगे तो अल्मोड़ा में है, अगर बूढ़ा केदार पूछा जाएगा तो वो आपके टिहरी में होंगे, और अगर आदि केदार पूछा जाएगा तो आदि केदार आपके चमोली जनपद में होंगे। तो ये तीनों पॉइंट आपको याद रखना है, कंफ्यूजिंग वाला है इसीलिए मैंने इसको यहाँ पे क्लियर कराया, ठीक है। वृद्ध केदार अल्मोड़ा में है, बूढ़ा केदार अगर पूछेगा, ठीक है, बूढ़ा केदार ये कहाँ है? ये आपके टिहरी गढ़वाल में है, ठीक है, ये जगह। और आदि केदार की बात होगी तो ये चमोली जनपद में है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है उत्तराखंड के किस नेता की तुलना बाल गंगाधर तिलक से की जाती है? तो उत्तराखंड में एक नेता हैं हरगोविंद पंत, इनकी तुलना बाल गंगाधर तिलक के साथ की जाती है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। और हरगोविंद पंत को ही अल्मोड़ा कांग्रेस की रीढ़ कहा जाता था। तो ये भी हमने पिछले कुछ दिनों में करा था। एक और एक्स्ट्रा फैक्ट आपको मिला कि इनकी तुलना बाल गंगाधर तिलक से भी की जाती है। इनके बारे में अदर सारी बातें हम कर चुके हैं कि इन्होंने ही हल ना चलाने की प्रथा को तोड़ा था 1928 में बागेश्वर में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान सबसे पहले जिनको नज़रबंद किया गया उनमें यही थे। तो ये सारी बातें हैं, एक एक्स्ट्रा फैक्ट आपको ये वाला और जोड़ लेना है। नेक्स्ट है जलेश्वर महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए जलेश्वर महादेव मंदिर ये आपके कहाँ पर है? चमोली जनपद के कर्णप्रयाग में ये स्थित है। तो जलेश्वर महादेव मंदिर कहाँ है? कर्णप्रयाग में स्थित है। कर्णप्रयाग में किन किन नदियों का संगम होता है कमेंट करके आप बताएंगे। कुछ दिन पहले ही जब हमने गंगा नदी तंत्र पढ़ा था वहां पे हमने उसको पढ़ा था, काफी आसान है, सभी लोगों को आंसर कमेंट जरूर करना है। अगला प्रश्न है दूनागिरी ग्लेशियर कहाँ स्थित है? देखिए दूनागिरी ग्लेशियर को लेकर भी प्रश्न पेपर में पूछा जा चुका है, तो ये एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। दूनागिरी ग्लेशियर आपके चमोली जनपद में स्थित है। दूनागिरी ग्लेशियर पूछे या आपका द्रोणगिरी पर्वत पूछे या दूनागिरी पर्वत पूछे, एक ही बात है, सभी चीजें आपके चमोली जनपद में है। लेकिन अगर द्रोण सागर पूछेगा तो द्रोण सागर आपके कहाँ होगा? द्रोण सागर आपके रुद्रप्रयाग में, उधम सिंह नगर में होगा, ठीक है। जो आपका द्रोण सागर है ये आपके काशीपुर में है, उधम सिंह नगर में। तो दूनागिरी ग्लेशियर पूछेगा या दूनागिरी पर्वत, ये दोनों आपके कहाँ होंगे? चमोली जनपद में होंगे। नेक्स्ट है ताड़ीखेत में गांधी कुटी की स्थापना कब की गई? तो देखिए ताड़ीखेत में गांधी कुटी की स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में की गई थी। और ऐसा ही प्रश्न अभी एग्जाम में पूछा गया था कि महात्मा गांधी कुमाऊं में कब आए थे? तो महात्मा गांधी कुमाऊं में आए थे उन्नीस सौ उनतीस में ही, और तभी यहाँ पे गांधी कुटी की स्थापना भी की गई। अगला प्रश्न है मुझको पहाड़ ही प्यारे हैं किसकी रचना है? तो यह जो रचना है मुझको पहाड़ ही प्यारे हैं, ये रचना है ऑप्शन सी चंद्रकुंवर बर्थवाल की। हाल ही में इनका जन्म पूछा गया था, तो इनको लेके और भी जो आपके एक्स्ट्रा फैक्ट हैं आपको पता होने चाहिए। तो चंद्रकुंवर बर्थवाल की रचना है मुझको पहाड़ ही प्यारे हैं। चंद्रकुंवर बर्थवाल की ही तुलना की जाती है आपके निराला के साथ, और जो अंग्रेज कवि हैं जॉन कीट्स उनके साथ किसकी तुलना की जाती है? चंद्रकुंवर बर्थवाल की ही की जाती है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे शब्द आया है पहाड़, तो पहाड़ को लेकर एक और रचना है मेरी यादों का पहाड़, ठीक है, मेरी यादों का पहाड़, ये किसकी रचना है? ये देवेंद्र मेवाड़ी की रचना है। तो इनको भी बारे में आपको पढ़ना है, इनका भी नाम आपके जो Pariksha vani में है वहाँ पे दिया गया है, तो इनकी भी कुछ विशेष रचना है जो आपको पढ़नी है, ठीक है। तो आत्मकथा मेरी यादों का पहाड़ किसकी है? देवेंद्र मेवाड़ी की। और मुझको पहाड़ ही प्यारे ये किसकी है? चंद्रकुंवर बर्थवाल की। अगला प्रश्न है किस नगर को अतीत का स्वप्निल नगर कहा जाता है? तो अतीत का स्वप्निल नगर ये कहा जाता है ऑप्शन सी चंपावत को कहा जाता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसको लेके एक प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है कि प्रारंभ में कुमाऊं किसे कहा जाता था या किसके आसपास के क्षेत्र को कहा जाता था, या कुमाऊं का पहला नगर कौन सा है? सभी का आंसर होगा चंपावत। शुरुआत में केवल चंपावत के आसपास के इलाके को, चंपावत सहित उसी को केवल कुमाऊं माना जाता था, ठीक है। तो चंपावत को ही अतीत का स्वप्निल नगर भी कहा जाता है। नेक्स्ट है निम्न में से किस किले को लंदन फोर्ट के नाम से भी जाना जाता है? तो लंदन फोर्ट के नाम से इनमें से किस किले को जाना जाता है? सही आंसर है आपका ऑप्शन ए सिमलगढ़ का किला। सिमलगढ़ के किले को लंदन फोर्ट के नाम से भी जाना जाता है। इस किले को गोरखों के द्वारा बनाया गया था, तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और अगर हम लाल मंडी किले की बात करें तो इसे फोर्ट मोयरा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ये फोर्ट मोयरा है, ये पॉइंट आपको याद रखना है। नेक्स्ट है चाला रसम किस जनजाति से संबंधित है? तो ये जो रस्म है चाला, ये आपकी थारू जनजाति से संबंधित है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है श्रीदेव सुमन की मृत्यु की जांच हेतु गठित समिति के अध्यक्ष कौन थे? देखिए श्रीदेव सुमन की मृत्यु हो जाती है 25 जुलाई 1944 को, ठीक है। चौरासी दिनों की इन्होंने भूख हड़ताल करते हैं, अनशन करते हैं और उसके बाद ये शहीद हो जाते हैं। तो इनकी मौत की जांच के लिए एक समिति बनाई गई जिसके अध्यक्ष बनाए गए बद्रीदत्त पांडे। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा।
नेक्स्ट है जोशीमठ के नरसिंह मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? देखिए नरसिंह मंदिर आपका जोशी जोशीमठ में है, काफ़ी प्रसिद्ध मंदिर है, जो बद्रीनाथ धाम है उनकी शीतकालीन पूजा आपके इसी मंदिर में होती है। इस मंदिर का निर्माण कत्यूरी राजा बसंत देव ने करवाया था। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। और आज का अंतिम प्रश्न है, जौनसार भावर का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? जौनसार भावर का प्रवेश द्वार ये कहा जाता है, ऑप्शन बी कालसी को कहा जाता है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, जौनसार भावर का प्रवेश द्वार कालसी को कहते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे उत्तराखंड जो एमसीक्यू सीरीज है उसका आज हमने पचासवां पार्ट यहाँ पे देखा, 20 क्वेश्चंस को हमने कवर करा, उनके साथ एक्स्ट्रा फैक्ट को देखा। और अगर आप इस पूरी सीरीज को फॉलो करते हैं तो आपको 1000 प्रश्न यहाँ पे देखने को मिलेंगे। और ये मैं आपको दावा कर सकता हूँ कि हर वीडियो में मैंने भले ही 20 क्वेश्चन लिए हैं, लेकिन हर वीडियो में आपको 20 से ज़्यादा क्वेश्चन ही मिलेंगे। 25-30 क्वेश्चन ही आपको यहाँ से हर वीडियो में मिलेंगे, इससे ज़्यादा भी मिल सकते हैं अगर आप एक्स्ट्रा फैक्ट को भी काउंट करते हुए चलें। तो आपके रिवीजन के लिए काफ़ी अच्छी सीरीज़ है और अभी आपके एग्जाम नज़दीक है तो मैं कोशिश कर रहा हूँ इस सीरीज़ को रेगुलर कर सकूँ। और इसके साथ जो हमने कल एक सीरीज़ शुरू करी थी जीएस की सीरीज़, उसको भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि दोनों को रेगुलर मैं कर सकूँ। तो उसमें कोशिश है जल्दी ही इन दोनों को रेगुलर कर देंगे। जीएस वाली सीरीज़ भी हमारी चलती रहेगी ताकि आपके एग्जाम तक आपका जो मोटा-मोटा पूरा रिवीजन है वो आपका हो सके। तो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है, आज की वीडियो को आप लाइक करें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें। और एंड में एक और बात कहना चाहूँगा जो मैंने शुरुआत में नहीं कही, क्योंकि शुरुआत में हम टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते, सीधा आपके अपनी वीडियो शुरू करनी चाहिए और अपना पूरा जब हमने पूरा पढ़ लिया है, अब मैं आपको थैंक यू कहना चाहता हूं जो हमारे कल हमारे 50,000 सब्सक्राइबर पूरे हुए हैं, तो उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। काफ़ी अच्छा लगा देखकर कि कल हमने इस जो ये माइलस्टोन था इसको अचीव किया और अभी तो छोटा सा ही माइलस्टोन है, इसको अभी और आगे लेकर जाना है। आप सभी का सपोर्ट, आप सभी का प्यार और समर्थन ऐसे ही अपना बनाए रखें और आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you friends.